अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूअर्स और मेरे प्यारे सब्सक्राइबर्स, आप सबको welcome है घर का खाना है में। घर का खाना है मैं आज एक नई रेसिपी लेके आई हूँ, हमेशा की तरह मज़ेदार, टेस्टी, ऑथेंटिक और घर जैसा रेसिपी। तो आज बन रहा है खिचड़ा, खिचड़ी की रेसिपी बना रही हूँ जो दाल और चावल को मिक्स करके बनता है। ये वाली खिचड़ी आपने बनानी है और बना के खानी है कि आपको बड़ा मज़ा आएगा। बहुत ही फ्लेवरफुल मज़ेदार खिचड़ी बन रही है, क्योंकि अक्सर लोग जो है खिचड़ी के नाम पे जो है ना वो बिल्कुल उदास हो जाते हैं कि खिचड़ी खानी पड़ेगी, मगर आप इस तरीके से खिचड़ी बनाएं, I am sure कि आपको बहुत मज़ा आएगा। तो चले, ये मैंने दो कप बासमती राइस ले लिया है और इसमें मूंग दाल ये जाएगा इसमें वन कप, दो cup basmati rice, one cup moong dal, ये इसका रेशो है, ठीक है। इसमें जाएगा सफ़ेद साबित गरम मसाला, ज़ीरा है one tablespoon, one and half teaspoon sorry, दो अदद है सिनेमन स्टिक, दालचीनी का स्टिक है दो अदद, थोड़ी सी लौंग है, तीन से चार लौंग होंगी, क्लोव्स, होल क्लोव्स दो से तीन अदद है, और ये बड़ी वाली इलायची जिसको काली इलायची कहते हैं ये भी तीन अदद है, और साथ में काली मिर्च, साबित काली मिर्च है वो आपके दस से बारह दाना साबित काली मिर्च के हो गए। ये है तमाम खड़े मसाले साबित वाले। और इस पे नेक्स्ट क्या जाएगा, नेक्स्ट इसमें जाएगा ये है मेरे पास अदरक लहसुन का पेस्ट, ये जाएगा इसमें वन एंड हाफ टी स्पून, और सॉल्ट टू टेस्ट है वो मैं वन एंड हाफ टी स्पून नमक डालूंगी इसमें। और इसमें चला जाएगा ये है प्याज और हरी मिर्चें मोटी वाली, प्याज एक अदद ले ली है और मोटी हरी मिर्च तीन अदद ले ली है मैंने, ठीक है जी। इस तरीके से मैंने इसको अलग कर लिया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और इसमें ऑयल जाएगा वन फोर्थ कप ऑयल डाल रही हूँ मैं, वन फोर्थ कप जाएगा। और स्टार्ट करते हैं इसकी कुकिंग। सबसे पहले हमने क्या करना है वो मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले हम करेंगे, मैं यूज़ कर रही हूँ pressure cooker, instant pot pressure cooker मेरे पास है। आपके पास नॉर्मल प्रेशर कुकर है तो वो भी चलेगा, या फिर हांडी में बना लें जिनके पास प्रेशर कुकर भी नहीं है तो, मगर मैं अपना instant pot pressure cooker use कर रही हूँ। तो मैं बताती हूँ कि फ़र्स्ट स्टेप क्या होगा इसका। सबसे पहले मैंने इसको गर्म करूँगी, अपने प्रेशर कुकर को गर्म करूँगी। उसके बाद मैं नेक्स्ट दिखाती हूँ कि पहला स्टेप क्या होगा। ये देखिए प्रेशर कुकर हमारा गर्म हो गया, इसमें मैंने कुछ नहीं डाला है, ये बिल्कुल खाली है और गर्म है। अब मैं इसमें ये दाल डालूंगी, मूंग की दाल वन कप जो मैंने लिया था, इसको मैं इस प्रेशर कुकर में ड्राई रोस्ट कर लूँगी तीन से चार मिनट के लिए, जब खुशबू आने लगे, बहुत ज़्यादा नहीं।
बस हल्का सा इसको ड्राई रोस्ट करना है तीन से चार मिनट। फिर मैं आपको बताती हूँ नेक्स्ट क्या करना है। जब मूंग की दाल की खुशबू बहुत प्यारी सी सुंधी सी आएगी तो फिर हम उसको निकाल लेंगे। ये देखिए ये हो गया। अब देखिए मूंग की दाल भी हमारा हल्का सा रोस्ट हो चुका है। इस तरीके से रोस्ट करना है, बिल्कुल काला नहीं करना है, ऐसे होना चाहिए। हल्की हल्की सी खुशबू के साथ मूंग की दाल रोस्ट हो चुकी है। अब इसमें जाएगा आपके ये चावल है, मेरे पास दो कप राइस, बासमती राइस है। अब मैं एक बड़ा सा बॉल लूँगी, ये रहा। इसमें मैंने क्या करना है, ये आपके चावल डाल दिए और इसमें साथ ही साथ मैं इसमें दाल भी डाल दूँगी। ये चला जाएगा इसमें दाल। अब इन दोनों को अच्छी तरीके से मिक्स करूँगी। मिक्स करके इसको मैं पानी से धो लूँगी और धोने के बाद इसको मैं कम से कम भी थर्टी मिनट या बीस मिनट के लिए भिगोऊँगी। पानी से इसको भिगा के रख लूँगी मैं। ये देखिए मैं आपको नेक्स्ट दिखाती हूँ। बहुत ही प्यारी बन रही है moong dal khichdi. ये देखें ये अच्छी तरीके से मिक्स हो गया, दाल और चावल इकट्ठे हो गए हैं बिल्कुल। अब मैं इसको वॉश करके 20 मिनट के लिए इसको भिगा दूंगी। चलें मिलते हैं 20 मिनट के बाद, फिर आपको दिखाती हूँ नेक्स्ट स्टेप। ये देखिए मैंने चावल को बिल्कुल अच्छे तरीके से धो लिए हैं और इसको भिगो दिए हैं। हाँ, इसको भिगा के 20 मिनट के लिए रख दिया है। अब मैं नेक्स्ट इसका स्टेप क्या करूँगी वो दिखाती हूँ मैं आपको। ये रहा मेरा instant pot pressure cooker. इसमें मैं डालूँगी one fourth cup oil. One fourth cup oil में चला जाएगा ऑनियन, ठीक है। ये मैंने तेल डाला इसमें, ये देखें, और इसमें डाल दूंगी मैं एक अदद मीडियम ऑनियन चॉप्ड जो मैंने करके रखा था, इसको डाल दूंगी। ये भी चला गया। अब इसके साथ इसको हल्का सा फ्राई करूंगी और साथ ही साथ ही मैं खड़े गरम मसाला जो है वो भी डाल दूंगी। इसको मैंने इस तरीके से मिक्स किया, ये देखें अच्छी तरीके से ये मिक्स हो गया। अब मैं इसमें तमाम खड़े गरम मसाला भी डाल दूंगी जो मैंने साबित रखे हुए हैं। साबित गरम मसाला चला जाएगा, उसके साथ इसको हल्की सी भुनाई करूंगी। ये देखिए हल्का सा हमारा प्याज हल्का सा गोल्डन हुआ है। अब इसमें सारे खड़े मसाले भी चले जाएंगे। उसके साथ एक दो मिनट के लिए घुमा लूँगी। ये सारे खड़े मसाले इसमें डले गए। अब इसको भी एक दो मिनट के लिए घुमा लूँगी ऐसे, ज़बरदस्त। ये देखिए अच्छी तरीके से घुमा लिया है। अब मैं नेक्स्ट बताती हूँ हमने करना क्या है। बहुत ही प्यारी खुशबू आ रही है गरम मसाले की प्याज के साथ, और ये खिचड़ा इतनी मज़े की बनती है। इसको आप जो है चटनी के साथ, रायते के साथ खाएं तो मज़ा आ जाएगा। ये देखिए मैंने इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल दिया है, one and half teaspoon ginger garlic paste, वो भी चला गया। हल्का सा दो मिनट के लिए घुमा फिरा लेंगे। अब इसमें चला जाएगा सारा हमारा भीगा हुआ दाल एंड चावल, इस तरीके से मैं डाल रही हूँ। ये देखें बहुत ही क्विक रेसिपी है, झटपट बनने वाली रेसिपी है और यकीन करें हेल्दी भी है, बच्चे भी शौक़ से खाएंगे और यकीन जाने इतने मज़े के बनते हैं कि आपको मेरे ना मेरा ख्याल है कि आपको चिकन और गोश्त की तलब नहीं होगी। इसको ऐसे करके मिलाएं और इसको तो आप जो है ना टमाटर के रायते के साथ या टमाटर की चटनी जो मैंने घर में बनाई है उसकी वीडियो भी मेरे यूट्यूब चैनल में है, टमाटर की चटनी के साथ इसको खाएं, आ हा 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 माशाल्लाह इतना मज़ा देगी आपको कि आप याद करेंगे। तो इसमें मैं अपने पॉट के लिहाज से टू कप वाटर डालूंगी, आप अपने अंदाजे के मुताबिक वाटर डाल लीजिएगा। मैंने टू कप वाटर डाल रही हूँ क्योंकि मेरे प्रेशर कुकर में आ, इतनी वाटर का वो है। ये देखिए मैंने सॉल्ट भी डाल दिया है, सॉल्ट चला गया वन एंड हाफ टी स्पून, आप अपने जायके के मुताबिक डालिएगा। अब इसमें चला जाएगा, अब मैं इसमें डालने लगी हूँ वाटर, गर्म पानी, गर्म पानी डाल दूँगी इसमें टू कप गर्म पानी और फिर इसको मैं instant pot को मैं बंद करके कुक करूँगी। टू कप पानी जाएगा। चलिए डालते हैं इसमें टू कप गर्म पानी, दो कप गर्म पानी डाल देंगे। ये रहा, ये चला जाएगा इतना, जी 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 इतना ही चाहिए मुझे, ठीक है जी जनाब। ये हमने डाल दिया। अब मैं इसको मिक्स करूँगी, ये रहा, और देखती रहूँगी कि मुझे और पानी तो नहीं चाहिए। बस मुझे टू कप वाटर, क्यों मेरा pressure cooker two cup water में आराम से ये हो जाएगा, तो मैं मज़ीद नहीं डालूँगी। आप अपने मुताबिक डालिएगा पानी, जितना आपका प्रेशर कुकर चाहता हो, जितनी आपकी हांडी में ज़रूरत हो। चले जी ये हो गया। अब मैं इसको कवर अप करूँगी। मोटी हरी मिर्च भी डाल दी मैंने इसमें खुशबू के लिए, ये देखें इसको भी डाल दिया हल्का सा। अब बस, अब क्या, बस प्रेशर कुकर करना है और इसको बारह मिनट के लिए कुक करूँगी, ट्वेल्व मिनट के लिए, फिर हमारा तैयार हो जाएगा। ये देखें इस तरीके से मैंने कर लिया है, मिक्स कर लिया है। अब मैं प्रेशर कुकर करने लगी हूँ। बहुत ही मज़े का बन रहा है moong dal khichdi, घर का खाना है हमें। तो ये रहा मेरा इंस्टेंट पॉट प्रेशर कुकर। इसको मैं करूँगी ट्वेल्व मिनट के लिए राइस में कुक करूँगी, बारह मिनट के लिए। ये हाई फ्लेम में है, ये रहा बारह मिनट के लिए मैं इसको डाल रही हूँ और इसको कुक कर रही हूँ। ये रहा बटन डाल दी मैंने, यस। अब बारह मिनट के बाद मिलते हैं इंशाअल्लाह ताला। बारह मिनट के बाद इसका फाइनल देखेंगे। अब हमारी मशीन भी ऑन हो गई है। चले जी बारह मिनट हो गए। मज़ेदार, सबसे ज़्यादा टेस्टी खुशबू आने वाली रेसिपी है ये, तो हमारी तैयार हो गई। मैं आपको अभी इसकी शक्ल दिखाती हूँ। प्रेशर कुकर को मैंने खोल लिया है और ये रहा हमारा माशाल्लाह, ये देखें कितने खिले खिले चावल हैं और ये देखें मूंग दाल भी गली हुई है और बिल्कुल कहते हैं ना कि बिल्कुल खिले खिले चावल है। ऐसे ही आप बनाएं और मज़ा आएगा आपको। और खुशबू बहुत प्यारी आ रही है माशाल्लाह से। तो चलें डिश आउट करते हैं और बताते हैं इसको हम सर्व कैसे करेंगे। ये मैं इसको डिश आउट करने लगी हूँ। चलिए जी मिलते हैं सर्विंग डिश में।
ये देखिए माशाल्लाह, ये देखिए क्या ज़बरदस्त माशाल्लाह से ऊपर से मैंने लाल किया हुआ प्याज छिड़क दिया है और इसके साथ टमाटर की चटनी बनाई है। इसकी रेसिपी आपको मिल जाएगी मेरे यूट्यूब चैनल में, घर का खाना है में जाके देखें और इस चटनी के साथ इसको खाएं। आ हा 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 माशाल्लाह मज़ा आ जाएगा। आपको याद रहेगा कि आपने कोई खिचड़ा खाया था। इसके साथ आपको कोई किस्म की मीट की ज़रूरत नहीं होगी। इस तरीके से बनाएं और घर वालों को भी खिलाएं और ख़ुद भी इंजॉय करें। इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्दी बहुत सारी रेसिपी लेके आऊँगी। आपने मेरे साथ बने रहना है, फॉलो करना है, सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है और रेसिपी को शेयर भी करना है। चलिए जी, मुझे इजाज़त दीजिए, इंशाअल्लाह फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।